Good morning class fifth. Okay बेटा, अब हमने तीन चैप्टर कर लिए हैं। फर्स्ट किया था मेजरमेंट, सेकंड किया था टेम्परेचर और थर्ड कौन सा किया था जो प्रीवियस था प्रॉफिट एंड लॉस वाला। अब हम चैप्टर स्टार्ट करेंगे अपना lesson number twenty two, perimeter, area and volume. अब ये जो तीन जो पार्ट्स हैं, एक perimeter है, एक एरिया है, एक वॉल्यूम है, ये इनकी डिफरेंट डिफरेंट एक्सरसाइज होगी। सबसे पहले हमने perimeter सॉल्व करना होगा। जो फर्स्ट एक्सरसाइज है वो सारी perimeter को लेके है, जो सेकंड एक्सरसाइज है वो सारी एरिया को लेके है और जो थर्ड एक्सरसाइज है वो सारी वॉल्यूम को लेके है। बहुत ईजी चैप्टर है, बस आपको समझना चाहिए बस। अब क्या है कि सबसे पहले आप छोटी क्लासेस में भी perimeter करते आए हो। फोर्थ क्लास में आपको एक शेप दी जाती थी ऐसी, आप क्या करते थे, इसका perimeter फाइंड आउट करना है तो यहाँ पे जैसे ये रहा, कोई टर्म आ जाती थी तो बोलते थे इसका perimeter फाइंड आउट करो। आप क्या कहते थे, A B plus B C plus C A या फिर A B plus B C plus A C, कुछ भी लिख देते थे। तो वो क्या होता था, perimeter है सेम एज it is वैसा ही, बस इस बार यहाँ पे जो लेंथ है उसकी साइड्स, जो साइड्स हैं उसकी लेंथ भी गिवन होगी कि हाँ उसकी वन सेंटीमीटर, उसकी फाइव है, उसकी फोर है, उसकी थ्री है, उसकी टू है, उन सबको ऐड करना होता है, ठीक है। अब क्या कहते हैं कि जो perimeter की यूनिट होती है ना वो सेम होती है जैसे लेंथ की होती है, मीटर सेंटीमीटर, वो उससे रिलेटेड होते हैं, ठीक है। अब क्या है कि perimeter जो है वो इसमें तीन टाइप्स का है, perimeter of triangle, perimeter of rectangle and perimeter of square. Clear, तीन है, perimeter of triangle, perimeter of rectangle and perimeter of square. और जो इनके फॉर्मूलेज होते हैं ना वो भी बहुत ईजी होते हैं। अगर आपको ट्रायंगल की शेप पता है, अगर आपको रेक्टेंगल का पता है, अगर आपको स्क्वायर का पता है, तो आपको फॉर्मूला ड्राइव करने में बिल्कुल भी प्रॉब्लम नहीं होगी, ठीक है। सबसे पहले है हमारा perimeter ऑफ ट्रायंगल। perimeter पता है, कोई भी आपको शेप क्लोज्ड फिगर गिवन हो, ये क्लोज्ड ही है ना, क्लोज फिगर गिवन है और उसकी जो साइड्स है उसकी लेंथ गिवन हो तो उन सबको ऐड करके हम क्या उसका perimeter फाइंड आउट कर सकते हैं, ठीक है। सबसे पहले हमारे पास perimeter ऑफ, उसकी कुछ बेसिक कंसेप्ट है जो सबसे पहले हम स्टार्ट करेंगे perimeter ऑफ ट्रायंगल पे। perimeter ऑफ ट्रायंगल क्या होता है, जैसे ये आपको ट्रायंगल्स गिवन है, इसकी भी तीन साइड्स हैं, इसकी भी तीन साइड्स हैं, वो अलग है, कोई इक्विलेटरल होती है, कोई आइसोलेसियस होती है, ये सभी डिफरेंट डिफरेंट होती है, ठीक है। सबसे पहले हम स्टार्ट करते हैं इक्विलेटरल ट्रायंगल से। इक्विलेटरल ट्रायंगल्स का होता है जिसकी तीनों साइड्स क्या होती हैं, इक्वल्स। ये क्या है, ये हम छोटे होते से पढ़ते आ रहे हैं, नर्सरी से स्टार्ट कर देते हैं शेप्स का कि ये सर्कल की शेप है, ये ट्रायंगल की शेप है। सबसे पहले सपोज कर लो इसको नेम दे दिया ए बी एंड सी।
perimeter इसका फाइंड आउट करना हो तो क्या करोगे, इन सभी के जॉइनिंग लाइन है, इनको ज्वाइन करो, A B plus B C plus C A, इसका perimeter यही होगा। ठीक है, अब क्या है कि साइड्स है तो सपोज कर लो अब साइड्स की लेंथ भी गिवन है, अब ये तो इक्विलेटरल है तो सभी की इक्वल्स ही होंगी। अब इसका perimeter फाइंड आउट करना हो तो कैसे करते हैं, A B plus B C plus C D plus C A, one plus one two, two plus one three, means इस perimeter का ट्राई इस ट्राइंगल का perimeter क्या आएगा, three. Same as it is ऐसा ही होता है। जैसे यहाँ पे है एक perimeter की एग्जांपल दी हुई है उन्होंने, एक्स वाई जेड। अब इसका perimeter कैसे फाइंड आउट करोगे, X Y plus Y Z plus Z X. फिर जहाँ पे एक्स वाई लिखा हुआ है वहाँ पे फोर फिल कर दिया, जहाँ पे वाई जेड लिखा हुआ था वहाँ पे फाइव फिल कर दिया, यहाँ पे जेड एक्स लिखा हुआ था वहाँ पे टू प्लस कर दिया। इन सबको प्लस करके कितना आ गया, इलेवन। तो ये इसका क्या हो गया perimeter, कि वो कितना एरिया कवर अप कर रहा है, कितना, इलेवन सेंटीमीटर। क्लियर। अब इक्विलेटरल ट्राइंगल कौन सी होती है, जिसकी सभी साइड्स क्या होती हैं, इक्वल। मीन्स कि यहाँ पे डिफरेंट थी ना, किसी की फोर थी, किसी की फाइव थी, किसी की टू थी, लेकिन इक्विलेटरल ट्राइंगल का मतलब वो होता है कि उसकी तीनों साइड्स क्या होती है, इक्वल। जहाँ तो उसका आप ऐसे लिख सकते हो कि थ्री मल्टीप्लाई साइड, कि सभी साइड्स इक्वल है तो सभी थ्री लिख लो, या फिर आप प्लस कर लो, A B plus B C plus C A, या फिर ए सी लिख लो, कुछ भी। क्लियर। ऐसे निकालते हैं अगर perimeter of equilateral triangle आ जाता है तो। अब नेक्स्ट है perimeter ऑफ रेक्टेंगल। तीन फार्मूले होते हैं, एक perimeter ऑफ ट्राइंगल, एक perimeter ऑफ रेक्टेंगल, एक होता है perimeter ऑफ स्क्वायर। अब देखो रेक्टेंगल का आपको पता है कि लेंथ एंड ब्रेथ जो है वो डिफरेंट होती है, जैसे ये है ए बी डी सी। अब देखो, A rectangle is a four-sided closed figure in which opposite sides are equal. ऐसा होता है कि opposite sides क्या होती है, इक्वल है। जैसे यहाँ पे A B B C की इक्वल होती है क्योंकि इन दोनों की लेंथ सेम है, और इधर से ए डी और बी सी की लेंथ सेम है। देखो ध्यान से, A B and D C की लेंथ सेम है और उधर ए डी से लेके बी सी की लेंथ सेम होती है। ठीक है, लेंथ और ब्रेथ जो है उनको प्लस कर दें क्योंकि लेंथ जो है वो दोनों की सेम होगी एंड ब्रेथ भी दोनों की सेम होगी, क्योंकि अब इधर देखोगे तो इन दोनों का एरिया सेम आएगा और इधर से देखोगे तब भी इनकी भी साइड्स की लेंथ जो है वो सेम आती है। तो इसका फॉर्मूला क्या होता है, क्योंकि एक लेंथ होता है एक ब्रेथ होता है, perimeter में प्लस ही करते हैं। कितनी साइड्स हैं लेंथ की, टू, तो यहाँ पे लिखेंगे टू। है क्या इसमें लेंथ और ब्रेथ, यहाँ पे लिखेंगे लेंथ प्लस ब्रेथ, क्योंकि दो साइड्स होती हैं रेक्टेंगल्स की, एक लेंथ होती है ब्रेथ होती है, ये दोनों सेम्स होती हैं, तो दो टाइम्स लेंथ को प्लस कर लो एंड टू टाइम्स ब्रेथ को प्लस कर लो। ये फॉर्मूला होता है, two is equal to bracket में आएगा लेंथ प्लस क्या आएगा ब्रेथ। जो लेंथ होती है वो लॉन्गर होती है, जो ब्रेथ होती है वो शॉर्टर होती है, ये आपको पता होना चाहिए।
यहाँ पे इसकी लेंथ कौन सी है, A B and D C, ये क्या है length, and A D B C क्या है इसकी ब्रेथ। क्लियर। देखो मैं फिर दोबारा समझा रही हूँ इसका फॉर्मूला कैसे आया है, टू ब्रैकेट में लेंथ प्लस ब्रेथ कैसे आया है। जैसे देखो यहाँ पे कितनी लेंथ है, टू, तो टू लिख दिया। कि क्या टू थी लेंथ, यहाँ पे हमने लिख दिया लेंथ। अब ब्रेथ कितनी है, वो भी टू है, तो बाहर लिख दिया टू। ब्रेथ कितनी है, वन, ब्रेथ टू कौन सी चीज़ है, ब्रेथ, तो यहाँ पे क्या लिख दिया ब्रेथ। क्लियर। या अगर हम ऐसे perimeter फाइंड करेंगे A B plus B C plus D C plus A D, वो भी ठीक है, लेकिन आपको perimeter का फॉर्मूला क्या है वो पता होना चाहिए, टू बाहर ब्रैकेट में लेंथ प्लस ब्रेथ, क्योंकि अगर हम इसको ओपन करते हैं तो ये क्या अगर two length plus two breadth है, तो यही ना कि दो ही इसकी लेंथ है एंड दो ही इसकी ब्रेथ है, ये दोनों इसकी लेंथ है एंड ये दोनों इसकी क्या है ब्रेथ। तो फॉर्मूला क्या होगा, two length plus breadth. Clear. ये तो था perimeter ऑफ रेक्टेंगल का फॉर्मूला। एंड नेक्स्ट है perimeter ऑफ स्क्वायर। अब स्क्वायर की कितनी साइड्स होती हैं, फोर साइड्स होती हैं। एंड आपने कभी ध्यान से देखा है उसकी लेंथ एंड ब्रेथ जो है वो सेम होती है। तो हम कितनी साइड्स हैं इसकी, वन टू थ्री फोर, तो हम फोर को उसकी साइड के साथ क्या कर देते हैं, मल्टीप्लाई। या हम फोर साइड्स को प्लस कर सकते हैं या हम फोर साइड को मल्टीप्लाई, बट हम मल्टीप्लाई करेंगे जो उसका एग्जैक्ट फॉर्मूला है साइंटिफिकली, ठीक है, क्योंकि स्क्वायर की सभी साइड्स क्या होती हैं इक्वल, तो फोर को किसके साथ मल्टीप्लाई कर देते हैं, साइड के साथ। A square is a four sided close figure in which all sides are equal, so perimeter of square क्या होता है, sum of length of its sides. सभी लेंथ्स को आपने आपस में प्लस कर देना है तो वो होता है आपका perimeter ऑफ स्क्वायर। क्लियर। इसमें तीन, एक होता है perimeter भी, एक perimeter का भी फॉर्मूला होता है वो, चलो हम अगर सपोज कर लो, ये तो हम सभी बार perimeter फाइंड आउट कर रहे हैं ना कि इसकी perimeter मीन्स ये सभी का क्या कितना वो कर रहा है, सेंटीमीटर या मीटर कितना कवर अप कर रहा है। कई बार ऐसा होता है कि वो सारा गिवन होता है, तो हमने किसी भी चीज़ की साइड फाइंड आउट करनी हो, अगर हमने साइड फाइंड आउट करनी हो, अगर हमें perimeter गिवन है लेकिन हमने साइड फाइंड आउट करनी है, तो उसका अलग फार्मूला होता है, side is equal to perimeter divided by four. अगर वो क्या है स्क्वायर का है तो फोर आएगा नीचे। कई बार ऐसा भी गिवन हो जाता है कि इसका स्क्वायर का perimeter क्या है, कि स्क्वायर का perimeter क्या है वो गिवन हो लेकिन हमें साइड्स गिवन नहीं होती, तो उसका भी एक फॉर्मूला होता है side is equal to perimeter divided by four. तो आज तो मैंने आपको सिर्फ इसकी इंट्रो दी है कि क्या चीज़ है, आपको पता होना चाहिए कि perimeter ऑफ ट्राइंगल्स क्या होती हैं, perimeter ऑफ रेक्टेंगल क्या होती है एंड perimeter ऑफ स्क्वायर क्या होता है। और अगर आपको कोई चीज़ का perimeter गिवन है लेकिन आपने उसकी साइड फाइंड आउट करनी है तो उसका क्या फॉर्मूला होता है। क्लियर। उसका फॉर्मूला होता है side is equal to perimeter by four. अब अगर हम मैं इसको बताऊं कि ये कैसे आता है तो एक और रीज़न है, जैसे अभी हमें पता है कि Perimeter of square का फॉर्मूला क्या होता है? Perimeter is equal to four multiply side, यही होता है ना। तो क्या है कि अभी हमने साइड फाइंड आउट करनी है। सपोज कर लो ये मल्टीप्लाई नहीं है, ब्रैकेट है, ब्रैकेट का मतलब ही मल्टीप्लाई होता है, ठीक है। तो हमने ये वाले फोर को इधर ले जाना है, तो क्या हो गया, perimeter डिवाइडेड बाय, जब कोई भी टर्म मल्टीप्लाई हो रही हो तो इधर जाए ना तो उसको बोलते हैं डिवाइड। यहाँ पे हो जाएगा डिवाइड और यहाँ पे क्या आ गया, साइड। ऐसे फॉर्मूला ड्राइव हुआ है। लेकिन अभी आप छोटे हो, आपको फॉर्मूला ड्राइव करना या कुछ नहीं आएगा, तो आप अभी अब फॉर्मूले जो है वो याद करो, क्योंकि वैसे ऐसे होता है perimeter is equal to four multiply side. ये फोर जो था, क्योंकि अभी हमने सिर्फ साइड फाइंड आउट करनी थी तो साइड को इधर रहने दिया, फोर को हम इधर ले गए। कोई भी चीज़ मल्टीप्लाई हो रही थी जब इधर जाएगी तो वो डिवाइड होगी, अगर मल्टीप्लाई हो रही है तो डिवाइड होती है, अगर प्लस माइनस हो रही है तो उसका कुछ अलग प्रोसीजर होता है, ठीक है। तो अभी आप सिर्फ फॉर्मूले याद करना, क्योंकि अभी आप ड्राइव करना नहीं सीख सकते, ठीक है। तो आज मैंने सिर्फ इंट्रो दी है, कल से हम एक्सरसाइज जो है वो स्टार्ट करेंगे। Thank you so much, have a nice day.